Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम Direct और Indirect Speech की एक्सरसाइज नंबर 16 सॉल्व करेंगे। तो चलिए, क्वेश्चन क्या है, change into indirect speech. Indirect speech में बदलना है। पहला सेंटेंस है, the master said to his servant bring me a cup of milk. अब देखिए, ये है इम्परेटिव सेंटेंस। जब इम्परेटिव सेंटेंस हो रिपोर्टेड स्पीच में तो रिपोर्टिंग वर्ब सेड टू की जगह पर रिक्वेस्टेड, ऑर्डर्ड, एडवाइज्ड या सजेस्टेड और अर्ज्ड कर सकते हैं। तो देखिए, ये सेंटेंस है, the master said to his servant, यानी कि मालिक ने अपने नौकर से कहा, bring me a cup of milk, मुझे एक गिलास दूध लाओ। तो ये ऑर्डर दिया, तो हम इसे किस प्रकार कन्वर्ट करेंगे, द मास्टर सेड टू की जगह आ जाएगा ऑर्डर्ड हिज सर्वेंट, यहाँ पर कंजंक्शन टू लगेगा, उसके बाद ब्रिंग। अब देखिए, ये जो मी है ये बदलेगा, ये फर्स्ट पर्सन है, मास्टर के अनुसार बदलेगा। मास्टर का प्रोनाउन ही और ही का कर्म कारक, मी कर्म कारक है तो ही का कर्म कारक हिम। इसके बाद a cup of milk same to same. Master का ये जो एम है ये स्मॉल बना लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद देखते हैं दूसरा,
The beggar said to his mother.
भिखारी ने अपनी माँ से कहा, please give me some food, कृपया मुझे कुछ खाना दो। तो देखिए, जब भी प्लीज़ लगा हो रिपोर्टेड स्पीच में तो रिपोर्टिंग वर्ब हम लगाते हैं हमेशा requested. The beggar requested his mother, conjunction to लगाएंगे और ये प्लीज़ हट जाता है। प्लीज़ हो या काइंडली हो, K I N D L Y, please या काइंडली दोनों को हटा करके हम रिपोर्टिंग वर्ब रिक्वेस्टेड ही लगाते हैं और प्लीज़ और काइंडली जैसे शब्दों को हटा दिया जाता है। कंजंक्शन टू, उसके बाद गिव मी जो है ये बैगर के अनुसार बदलेगा। बैगर का प्रोनाउन ही और मी की जगह पर आ जाएगा him, some food, same to same. इसके बाद देखते हैं तीसरा। तीसरा है, sit down and learn your lesson boys said the teacher. Teacher ने कहा कि बैठ जाओ और लड़कों अपना लेसन याद करो। टीचर ने किससे कहा, बॉयज़ से कहा। तो ये जो बॉयज़ है इसे हम रिपोर्टिंग वर्ब सेड का ऑब्जेक्ट बना देंगे। अब टीचर ने ऑर्डर दिया तो द टीचर, इसके बाद सेड की जगह पर ऑर्डर, ये बॉयज़ ऑब्जेक्ट बन गया द बॉयज़। यहाँ पर कंजंक्शन टू लगेगा, to sit down and learn your. देखिए योर, ये यू का संबंध कारक है, ये बदलेगा ऑब्जेक्ट के अनुसार यानी कि बॉयज़ के अनुसार। अब बॉयज़ बहुत सारे हैं, प्रोनाउन होगा दे और दे का संबंध कारक their lesson.
डियर स्टूडेंट्स, ये exercise class 10th English excellent guide से ली गई है और उसकी और एक्सरसाइजेज मैं करवा चुका हूँ, वो सभी आपको इसी चैनल पर एक अलग प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी और इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उन वीडियोस का आपको लिंक मिल जाएगा। चौथा देखते हैं। शी सेड टू मी, उसने मुझसे कहा, please wait here till I return, कृपया यहाँ पर मेरे लौटने तक प्रतीक्षा करो। जब प्लीज़ लगा हुआ हो सो तो सेड टू की जगह पर आ जाता है requested. Me conjunction to, please हट जाएगा, वेट here का देयर टिल, अब देखिए आई फर्स्ट पर्सन है, ये बदलेगा सब्जेक्ट अनुसार सी के अनुसार, तो सी हो गया। ये रिटर्न प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो बदलेगा पास्ट इंडेफिनिट में, वर्ब की सेकेंड फॉर्म आ जाएगी। अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद देखते हैं पांचवा सेंटेंस। देखिए पांचवा सेंटेंस क्या है, the doctor said to the patient, doctor ने पेशेंट यानी कि मरीज से कहा, डू नॉट टेक बटर, यानी कि बटर मत लेना, while you are under my treatment, जब तक कि तुम मेरे ट्रीटमेंट के अंडर हो, जब तक तुम्हारा इलाज चल रहा है बटर मत लेना। तो डॉक्टर ने एडवाइस दी, सेड टू की जगह पर आ जाएगा एडवाइज्ड पेशेंट। उसके बाद डू नॉट जब लगा होता है तो हम क्या करते हैं, जो कंजंक्शन टू लगता है उस पहले ये नॉट लगा देते हैं और डू नॉट पूरा हट जाएगा। उसके बाद टेक बटर वाइल पूरा same to same, you, you देखिए यू आर लगा है ना, यू के बाद ये क्रिया लगी आर, यानी कि यू कर्ता कारक है, पेशेंट का प्रोनाउन ही और यू बदलेगा पेशेंट के अनुसार तो लिख देंगे ही, ठीक है। उसके बाद है ही वॉज, उसके बाद ही के बाद आ जाएगा आर का वॉज अंडर माई जो है ये फर्स्ट पर्सन है और सब्जेक्ट के अनुसार यानी कि डॉक्टर के अनुसार बदलेगा, डॉक्टर का प्रोनाउन ही और ही का संबंध कारक हिज आ जाएगा, हिज ट्रीटमेंट। देखिए रिपोर्टेड स्पीच में जब डू नॉट लगा हो तब हम क्या करते हैं, यहाँ पर ये जो सेट टू है रिपोर्टिंग वर्ब, इसकी जगह पर हम फॉरवर्ड लगा सकते हैं। तो किस प्रकार से कन्वर्ट करेंगे, the doctor forbade the patient, forbade means होता है मना किया, डॉक्टर ने पेशेंट को मना किया, डू नॉट हट जाएगा और कंजंक्शन केवल टू लगेगा, डू नॉट पूरा हट हट जाएगा और टू के पहले हम नॉट नहीं लगाएंगे, ये ध्यान रखना है। टेक बटर वायल और ये पूरा same to same, he was under his treatment, तो इसको यहाँ पर कन्वर्ट किया हुआ है ये, the doctor forbade the patient to take butter while he was under his treatment. यहाँ पर ध्यान रखना ये कंजंक्शन ये टू से पहले नॉट नहीं लगेगा। इसके बाद देखते हैं छठवां, Mohan said to me, तो मोहन ने मुझसे कहा, do not drive fast as the road is very busy. तो मोहन ने मुझसे कहा कि तेज़ ड्राइव ना करो क्योंकि रोड बहुत बिजी है। अब मोहन ने मुझे एडवाइस दी, तो सेट टू की जगह पर आ जाएगा एडवाइज्ड, मोहन एडवाइज्ड मी। उसके बाद देखिए ये डू नॉट हटेगा, नॉट टू कंजंक्शन से पहले नॉट लगेगा। आप इसको इस प्रकार से याद रखना कि डू नॉट हट के लग जाता है नॉट टू। उसके बाद वर्ब आएगी drive fast as the road is का वॉज वेरी बिजी। इसको इस प्रकार से भी कन्वर्ट कर सकते हैं क्योंकि डू नॉट लगा हुआ है तो फॉरवर्ड से भी बना सकते हैं, Mohan forbade me, Mohan forbade me. इसके बाद टू लगेगा, drive fast as the road is का वॉज वेरी बिजी। इसके बाद देखते हैं सातवां, Govind said to me please excuse me for being absent yesterday. कृपया कल एब्सेंट होने के कारण मुझे माफ़ कर दीजिए। गोविंद रिक्वेस्टेड मी, प्लीज़ लगा है तो रिक्वेस्टेड आ गया, कंजंक्शन टू, प्लीज़ हट जाता है। एक्सक्यूज़ मी देखिए ये है फर्स्ट पर्सन, गोविंद के अनुसार बदलेगा, गोविंद का प्रोनाउन ही और ही का objective case him, for being absent yesterday का द प्रीवियस डे। इसके बाद देखते हैं आठवां, the teacher said to the boy bring your book and stand near me. The teacher said to की जगह पर अब देखिए इसका हिंदी अर्थ क्या है। टीचर ने बॉय से कहा कि अपनी बुक लाओ और मेरे पास खड़े हो जाओ। तो टीचर ने ऑर्डर दिया, the teacher order the boy, conjunction to लगेगा, ब्रिंग योर बुक, योर संबंध कारक है और सेकंड पर्सन है, बदलेगा ऑब्जेक्ट के अनुसार बॉय, बॉय का प्रोनाउन ही और ही का संबंध कारक his, his book and stand near him. Me देखिए फर्स्ट पर्सन है, बदलेगा सब्जेक्ट के अनुसार, टीचर के अनुसार, टीचर का प्रोनाउन आएगा यहाँ पर हिम, ठीक है ना। टीचर का प्रोनाउन ही होता है, टीचर का प्रोनाउन होगा ही, सी भी हो सकता है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे हिम। नौवा देखते हैं, Rita said if you want to see this cassette come to me at five P M. Rita ने कहा कि यदि तुम इस कैसेट को देखना चाहते हो तो मेरे पास पाँच बजे आओ, शाम को पाँच बजे।
तो रीता ने एडवाइस दी, रीता एडवाइज्ड मी। अब ऑब्जेक्ट मान लिया अपनी तरफ से क्योंकि यहाँ पर यू लिखा है। अब हम देखिए यहाँ से लिखेंगे इस सेंटेंस को, कंजंक्शन टू कम का गो हो जाता है टू, ये जो मी है रीता के अनुसार हर हो जाएगा एट फाइव पी एम। इसके बाद यहाँ से जोड़ देंगे इफ़ आई स्मॉल इफ़, ठीक है ना, क्या लिखेंगे इफ़। अब देखिए यू जो है ये बदलेगा मी के अनुसार, मी का कर्ता कारक यू की जगह पर आई आ जाएगा। Want, wanted to see this cassette का दैट कैसेट। इसके बाद देखते हैं दसवां, द संत सेड, संत ने कहा, if you want to be happy, यदि आप खुश रहना चाहते हो, abstain yourself from bad habits. Abstain means दूर रखना, अपने आप को बैड हैबिट्स बुरी आदतों से दूर रखो। संत ने किससे कहा, ये ऑब्जेक्ट नहीं दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट हम मान लेंगे, जैसे यहाँ पर मी मान लिया क्योंकि अंदर रिपोर्टेड स्पीच में सेकंड पर्सन यू दिया है ना, और यू बदलता है ऑब्जेक्ट के अनुसार, ऑब्जेक्ट हम मान लेंगे। अब संत ने कहा कि अपने आप को बुरी आदतों से दूर रखो, तो उन्होंने सलाह दी, तो एडवाइज्ड भी लिख सकते हैं, सजेस्टेड भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिखा suggested, the sant suggested me. इसके बाद यहाँ से, यहाँ से एब्सटेन से टू एब्सटेन, ये वर्ब है। अब माई सेल्फ, योर सेल्फ का बदलेगा मी के अनुसार my self from bad habits. इसके बाद यहाँ से इफ़ यू, ये मी के अनुसार बदलेगा तो आई हो जाएगा। वांट प्रेजेंट इंडेफिनिट है, past indefinite, wanted to be happy. तो इस तरीके से एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। वीडियो अगर आपको पसंद आया है इसे लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।